भगत के बस में है भगवान अरे भगत बिना ये कुछ भी नहीं है भगत बिना ये कुछ भी नहीं है भगत है इनके प्रान भगत के बस में है भगवान अच्छा भगवान भगत के बस में है पर भगत कौन है जिसके अंधर भगती है भगती किसे कहते हैं माराज जी प्रभू चाह में चाह मिलाने को भगवान की भगती कहते हैं प्रभू चाह में चाह मिलाने को भगवान की भगती कहते हैं बस जीते जी मर जाने को भगवान की भगती कहते हैं बगवान की भक्ती क्या है जिसमें परमात्मा की रजा उसमें भक्त को मजा यह भक्ती है जो हो रहा अच्छा हो रहा है क्योंकि गोश्वामी जी कहते हैं ओई यही स्वी जो राम रच राखा को करी तरक बड़ा वैसा खा को करी तरक बड़ा वैसा खा भाई होगा वही जो राम जीक ने सोचा होगा हमारे आपके सोचने से कुछ भी होने बाला नहीं है टायम बरवाद है बेकार का सोचना है दिमाग खराब करना इस्ट्रेस डिप्रेशन में जाना है जो हो रहा उसे परमात्मा की क्रपा मान कर सुईकार करो जो होगा वो भी अच्छा हो रहा हम तो केबल परमात्मा की बच्चा है राम जीकी कर पास सब अच्चा है अच्छा बैचार करो ऐसे नहीं ऐसे समझो दूसरी बात से मान लो तुम्हारा बुरा होना है तो तुम्हारे रोने से क्या रुक जाएगा जैसे एक ब्रेक्ती हमें मिले महराची हम तो बहुत टेंशन में दिनना रात दिमाग खराब रहता है हमका दिमाग खराब रहता है कोई बात नहीं दिमाग खराब करो मत जो होना है सो हो नहीं है हमारे आपके कहने से कुछ लुक ना हो तो हम लोग कुछ कहें होगा वही हुई यहिस्वई जो राम रजी राखार राम जी ने जो सोचा होगा वही होगा होगा वही जो परमात्मा ये मंजूर होगा दूसरी बात जिन्दगी दो प्रकार से जी सकते हो एक रोकर एक हसकर अच्छा रोकर जीने का क्या मतलब दूसरों के सुख को देखकर अपने आपकी उससे तुलना करना रोकर जिन्दगी जीना है अच्छा व्यक्ति दुखी क्यों है हमेशा अपनी तुलना दूसरों से करता और दूसरों से किन से, जो उससे बड़ा है, बड़ों से तुलना करता, धन में बड़ा, पद में बड़ा, कद में बड़ा, रूप में बड़ा, संपत्ती में बड़ा, ऐसे व्यक्ति से अपनी तुलना करता है, तो व्यक्ति दुखी रहता है, और सुखी अगर होना है, तो नीचे बालों से अपनी तुल्ला करना प्रारंब कर दो तुम कहोगे भाई इनके तो हाथ ही नहीं है भगवान ने हमें तो हाथ दे राखे हैं जै जै धन्नवाद परमात्मा का कि तीसरी बाद नदी नदी होती नदी नदी में डूबता कौन है जो हाथ पाउं फटकार बहुत जल्दी डूब जाता है जो हाथ पाउं फटकारता हो लेकिन कभी तुमने मुर्दा डूबा हुआ सुना क्या मरा जी मुर्दा डूबा हुआ सुना नदी में जिन्दा आदमी डूब जाता है लेकि मरा आदमी उपर आ जाता है यही संसार सागर का सार है अगर तुम परमात्मा की सरन में रहकर अपने आपका कुछ जमीर जिन्दा रखोगे तो डूब जाओगे और अपने आपको परमात्मा के सरन में छोड़ दोगे तो तुम डूप करके भी तैर जाओगे